जी हाँ दोस्तों, टीम इंडिया के बेहतरीन गेंदबाज Kuldeep yadav आज अपना सत्ताईसवां जन्मदिन मना रहे हैं। बता दें दोस्तों 14 दिसंबर 1994 को कानपुर में जन्मे Kuldeep इस समय भले ही खराब दौरे से गुजर रहे हों, यानी कि उनको दोस्तों टीम इंडिया में मौका मिलता नजर नहीं आ रहा, ना ही स्क्वाड में ना ही स्टैंड बाय प्लेयर के तौर पर, मगर आज भी बल्लेबाज उनके नाम से खौफ खाते हैं। चाइनामैन गेंदबाज के रूप में दोस्तों इनका नाम काफ़ी मशहूर हुआ था। पिछले कुछ समय से टीम से अंदर बाहर होते नजर आ रहे हैं, मगर सब बखूबी जानते हैं कि इनके अंदर कितना टैलेंट है और साथ ही साथ IPL franchise Kolkata Knight Rider ने भी इनको दरकिनार कर दिया। लेकिन आप सभी को बता दें, मगर वो बखूबी जानते हैं कि वापसी कैसे की जाती है। वो पहले भी इस दौर से गुजर चुके हैं। एक समय था वो इतने निराश हो गए थे कि अपनी ही जान लेने का मन बना लिया था। जी हाँ दोस्तों, ये बात हम नहीं बल्कि एक इंटरव्यू में उन्होंने खुद ही इसका खुलासा किया था। तो आप सोच सकते हैं कि जो बंदा अपनी जान लेना चाहता है उसकी क्या कंडीशन नहीं होगी। जब वह तेरह साल के थे तब वह अपनी जान लेना चाहते थे, क्योंकि काफ़ी मेहनत के बावजूद भी यूपी की अंडर 15 टीम में उनका चयन नहीं हो पाया था, जिससे वो बहुत निराश हो गए थे और उन्होंने खेल छोड़ने का फैसला भी कर लिया था। लेकिन कुछ ही सालों में उनकी किस्मत बदली और देखिए दोस्तों की मेहनत इतनी रंग लाई कि टीम इंडिया में कुलचा के नाम से जोड़ी मशहूर हुई थी युजवेंद्र चहल और Kuldeep yadav की। उसके बाद चाइना मैन गेंदबाज के तौर पर इनका नाम मशहूर हुआ। लेकिन ये सब दोस्तों किसकी बदौलत हो पाया था? महेंद्र सिंह धोनी की बदौलत। उनकी रणनीतियों ने, उनके फैसले ने Kuldeep yadav की लाइफ में काफ़ी चेंजेस लाए। घरेलू क्रिकेट के साथ ही वह आईपीएल में कोलकाता नाइट राइडर की तरफ से वो चमके और इसी के साथ उनके लिए टीम इंडिया के दरवाजे भी खुल गए। Kuldeep ने 2014 में आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप में हैट्रिक ली थी। Kuldeep yadav भुवनेश्वर कुमार के बाद सभी फॉर्मेट में पाँच विकेट के क्लब में शामिल होने वाले दूसरे इंडियन गेंदबाज बने थे। वहीं 18 दिसंबर 2019 को वेस्टइंडीज़ के खिलाफ वह इंटरनेशनल क्रिकेट में हैट्रिक लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज बने। Kuldeep ने 2017 में इंटरनेशनल क्रिकेट में डेब्यू किया था। इनके करियर की और बात की जाए दोस्तों तो उन्होंने सात टेस्ट मैच में छप्पन विकेट, पैंसठ वनडे और 107 विकेट हासिल करे पैंसठ वनडे में और साथ ही साथ तेईस टी ट्वेंटी मैचों में इकतालीस विकेट लिए। लेकिन जिस तरीके की इनकी गेंदबाजी रही थी, जिस तरीके का इनका परफॉर्मेंस रहा और नए नए गेंदबाज दोस्तों टीम इंडिया में शामिल हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं दोस्तों इनका जो फॉर्म है वो थोड़ा कॉन्फिडेंस डाउन होता नजर आया। अब बात करें दोस्तों, पिछला इसी साल इन्होंने खेला था जो तीनों फॉर्मेट में अपना इनका मैच था। वनडे और टी ट्वेंटी में उन्होंने जुलाई के बाद से कोई इंटरनेशनल मैच नहीं खेला, जबकि टेस्ट में पिछला मैच इसी साल फरवरी में इंग्लैंड के खिलाफ खेलते नजर आए थे। लेकिन दोस्तों जिस तरीके से Kuldeep yadav गेंदबाजी करते हैं, करते थे और वो उनकी बेहतरीन कला थी, लेकिन धोनी अगर विकेट के पीछे रहते थे तो और निखर कर सामने आते थे। विराट कोहली कप्तानी में दोस्तों युजवेंद्र चहल को मौके मिले। हमने देखा किस तरीके से यहाँ पर रविंद्र जडेजा ही अकेले हाहाकार मचाते हैं। अश्विन की वापसी कराई गई, राहुल चहर सामने आते हैं, वरुण चक्रवर्ती सामने आते हैं, क्रुणाल पांड्या सामने आते हैं। तो कई सारे स्पिनर गेंदबाजों ने यहाँ पर जगह छेकने की कोशिश की, लेकिन Kuldeep yadav की पहचान चाइनामैन गेंदबाज के रूप में अभी तक कायम है। तो उनके सत्ताईसवें जन्मदिन पर हमारे चैनल की तरफ से भी ढेरों शुभकामनाएं। Next9sports की रिपोर्ट।